पवन सिंग के दोस्त की पत्नी बनी निरहुआ की पत्नी आजकल सोशल मेडिया पर निरहुआ और उनकी वाइफ की फोटो खुब वाइरल हो रही है और बताया जा रहा है कि इस फोटो में जो लेडी निरहुआ के साथ खड़ी है वो निरहुआ की पत्नी है और ये दो बच्चे निरहुआ के बच्चे है लेकिन क्या आपको जो सच्चाई बताई जा रही है वो सच है आईए करते हैं इसकी परताल जब हमने इस खबर की परताल की कि क्या ये निरहुआ की रियल वाइफ है तो पता चला कि ये निरहुआ की वाइफ तो है ही नहीं और न ये निरहुआ के बच्चे अगर आपने निरहुआ के बच्चों की फोटोस को ध्यान से देखा होगा तो आपको पता चलेगा कि ये फोटो उनके बच्चों से कितनी डिफरेंट है हाला कि अपने इंस्टाग्राम एकाउंट पर निरहुआ लगातार अपने बच्चों की फोटोस पोस्ट करते रहते हैं आप निरहुआ के बच्चों से इन बच्चों को मिला लिजी क्या इनकी सकल इनसे जरा भी मिलती है नहीं न अब हम आपको एक और फोटो दिखाते हैं जिसे देखकर आप चौक जाएंगे अब ये फोटो देखिए इस फोटो में जो लेडी है वही निरहुआ के साथ खड़ी है और जो बच्चे हैं वो भी इनके साथ खड़े है ये लेडी कोई और नहीं पवन सिंग के बच्चपन के दोस्त और भोजपुरिया काका के नाम से मश्हूर अरुन सिंग की वाइफ है अब आया आपको पूरा माजरा समझ में भोजपुरी एक्टर अरुन सिंग की वाइफ और निरहुआ की मुलाकात एक फंक्शन के दोरान हुई जहां वो अपने बच्चों के साथ गई थी बच्चों ने निरहुआ को देखा तो ममी से जित करने लगे कि उनके साथ एक फोटो खिचाई जाए वैसे हम आपको बता दे कि अरुन सिंग को निरहुआ अच्छी तरह से जानते हैं और वो उनके फैमिली फ्रेंड भी है और इसलिए उस फंक्शन में बच्चों के जित के आगे अरुन सिंग की वाइफ ने निरहुआ के साथ फोटो क्लिक करा ली जैसे ही ये फोटो वाइरल हुई सभी को लगा ये निरहुआ के ही बच्चे और वाइफ है आपने अक्सर देखा होगा कि निरहुआ अपने घर की हर सदस्य की फोटोस सोशल मीडिया पे डालते हैं लेकिन अपने घर की लेडिस यानि कि अपनी वाइफ और अपने छोटे भाई प्रवेस लाली आदाओ की वाइफ की फोटो वो कभी सोशल मीडिया पर नहीं डालते। इसके पीछे क्या रीजन है वो तो निरहुआ ही जाने। लेकिन हाँ इस फोटो के वाइरल होने से ये तो पता चल गया कि लोग निरहुआ की वाइफ को देखना जरूर चाहते हैं। भूचपूरी जगत की होट और मसालेदार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना ना भूले।